Hello everyone, welcome to our YouTube channel EducationWire. Today we are here to talk about Plato's views on poetry. इससे पहले भी Plato के बारे में उपने पहले की वीडियो में डिसक्स कर चुके हैं. अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी हैं, तो आप उन वीडियो को मारे चैनल पर देख सकते हैं. So let's talk about Plato. Plato was an Athenian philosopher during the classical period in ancient Greece, around 428 BC. तो ancient Greece के टाइम पर ये Athenian philosopher थे और साथ ही साथ ही Socrates के disciple भी थे. यानि कि Socrates के follower थे, Socrates के student थे. अभी फेमस ग्रीक philosopher Socrates, वो भी हम अपने वीडियो में डिसक्स कर चुके हैं, Socrates के बारे में आप वो जाकर देख सकते हैं. और अभी हम बात कर रहे हैं Plato की. So ये जो Plato है, ये Socrates के student थे. इन्होंने अपने Allegory of the Cave, जो की Plato का work है, उसमें Socrates के बारे में बहुत कुछ लिखा है और वो उन्हें पर based है. तो आज हम बात कर रहे हैं Plato के views, जो कि उन्होंने poetry के उपर लिखे हैं. तो Plato did not like poetry because he believed it distorts reality. Plato जो है, poetry को पसंद नहीं करते थे, क्योंकि उनका मानना था कि ये reality से दूर ले जाती है हमें. So Plato कहते हैं कि वो poetry को पसंद नहीं करते क्योंकि ये reality से हमें दूर ले जाती है. So Plato के कुछ points रखे हैं, वो हम एके करके discuss करेंगे. जैसे कि first point is, art is a mere imitation, therefore it is deceptive. तो वो कहते हैं कि art जो है, वो सिर्फ और सिर्फ imitation है, फिर भी हम उस पर believe कर लेते हैं. For example, जब हम कोई movie देखते हैं, हमें पता है कि वो movie जो है, ऐसे ही continue चल रही है, उसमें perform किया गया है, और वो सब कुछ real में नहीं हो रहा उस time पर. लेकिन फिर भी हम उस पर ऐसे believe करते हैं, जैसे कि वो real हो. तो उनका कहना है कि art सिर्फ और सिर्फ एक imitation है, फिर भी हम उस पर believe करते हैं. But यहाँ पर इनका कहना है, कि जो भी चीज हम देखते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ एक copy है. क्योंकि actual thing जो है, वो हमारे mind में है, वो spiritual realm है, जो कि change नहीं हो सकता. इन्होंने काफी सारे example दिये हैं, for example इन्होंने chair का दिया है, जैसे कि जो idea, अगर हमारे mind में एक chair की picture है, एक chair है अगर हमारे mind में कि हमें इस तरह की chair चाहिए. तो वो जो idea है, वो spiritual realm है, abstract idea है, जो कि change नहीं हो सकता, वो image change नहीं हो सकती, वो mind में जो है, वो spiritual है, वो abstract है, तो वो जो है, वो first चीज है, वो first copy है, वो उसे original मान सकते हैं, लेकिन इसके बाद जो second object है, अगर chair हमारे सामने है, तो वो second copy हो गई. और अगर हम उसकी painting मनाते हैं तो वो third copy हो गई So according to him art जो है सिर्फ और सिर्फ एक imitation है ये इनका first point था आप देखते हैं उन्हें second point में क्या कहा इन्होंने कहा It encourages emotions rather than logic कि ये emotions को ज़्यादा महत्व देते हैं logic से ज़्यादा So according to him art emotion को ज़्यादा encourage करती है बजाए logic के क्योंकि इनका कहना है कि poetry जो है rational नहीं है poetry logical नहीं है बलकि poetry emotion को encourage करती है logic को नहीं यहाँ पर किसी तरीकी की कोई judgment नहीं हो सकती सिर्फ और सिर्फ emotions present किये जाते हैं एक poet के So according to him poetry में जो भी कुछ होता है वो emotions पर based होता है consciously कुछ भी नहीं होता लेकिन हमें जो सब कुछ करना चाहिए इनके according वो सब कुछ consciously होना चाहिए जो भी कुछ हम करते हैं हमारे actions पर judgment होनी चाहिए logic होना चाहिए और सब कुछ consciously होना चाहिए जबकि poetry में ऐसा कुछ भी नहीं है इसलिए यह poetry को पसंद नहीं करते So, ये थी इनके दो points, अब बात करते हैं third point के बारे में जिसमें इनोंने कहा कि art is useless whether it is poetry or anything else तो इनके according art useless है चाहे वो poetry हो या कुछ और हो So, इनके according society में जो कुछ भी है उसका useful purpose होना चाहिए अगर उसका purpose नहीं है ये fictional चीजें जैसे कि poetry है या फिर कुछ भी art है movies है या books है fictional चीजें इनके according वो knowledge नहीं present करती किसी को knowledge नहीं देती सिर्फ और सिर fiction है So, इनके according जो भी art है चाहे वो poetry हो या और कोई art हो जैसे कि हम use करते हैं fictional stories, songs and all that So, ये सारी चीजें useless है इनके according जैसे कि poetry भी उनी में एक है इसके बाद ये कहते हैं it encourages immorality So, according to him art जो है हमें immorality की तरफ ले जाती है ना कि morality की तरफ ऐसा क्योंकि आज के टाइम पर अगर हम movies देखे तो उन में किस तरह crime poetry किया जाता है और ऐसा भी कहा जाता है कि जो कुछ सीखा movies से सीखा So, it depends So, इसी के according इन्होंने बोला कि art immorality की तरफ ले जाती है ये बात कितनी सही है और कितनी गलत ये तो depend करता है लेकिन ये Plato की views थे poetry को लेकर art को लेकर So, this is all about Plato कि इन्होंने बोला कि art useless है ये immorality की तरफ ले जाती है या फिर ये emotions को जादा importance देती है बजाए कि rational thinking के इसी वज़े से ये poetry को पसंद नहीं करते So, I hope you guys understand about Plato's views on poetry If you understand hit like, share it and subscribe it Thank you